मैं सोच रहा था कि आज सदन्द में एक उत्षा का वासावर्ण होगा क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में हमारी महिला सांसर मंत्री बनी है आज मुझे खुशी होती कि बहुत बड़ी मात्रा में हमारे दलीत भाई मंत्री बने है खुशी होती आज हमारे आधिवासी सुजुल ट्राइब के सरे साथी बहुत बड़ी मात्रा में मंत्री बने है सब को खुशी होती मानिय अद्द जी इस बार सदर में हमारे साथी सांसर जो किसान परिवार से हैं रामिल परिवेश के हैं सामाजी आर्टी गुरुप से पीछडे वर्क से हैं बहुत बड़ी मात्रा में उनको मंत्री परिशक में भोका मिला उनका परिशय करने का आनद होता हर बैंक पर से बैंक को शप्सपा करके उनका गवरों किया गया होता लेकिन शायद बेश कि दलिख मंत्री बने बेश की महला मंत्री बने देश के OBC मंत्री बने देश के किजानों के बेगे मंत्री बने ये बात कुछ लोगों को राज नहीं आती है और इसलिए उनका परिजय तक नहीं होने देते हैं हमस्कार स्वागत है आपका अमारे चैनल पर मैं हूँ आपके साथ शिप्रस एनी लोकसभा में वक्ष के हंगामे पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने सीधा पलाठवार किया है संसद के मौन्सून सत्र का पहला दिन प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का विपक्ष को सीधा संदेश उन्होंने कहा है कि महिला दलित आदिवासियों का मंत्री बनना विपक्ष को रास नहीं आया है और यही वचा है कि आज विपक्ष के द्वारा लोकसभा में जमकर हंगामा काटा किया वही प्रधाद मंत्री जब संसद में खड़े हुए तो उन्होंने विपक्ष को संदेश देते हुए ये साथतोर पर कहा कि मैं सोच रहा था कि सदत में आज उत्साह का माहूर होगा क्योंकि बड़ी मात्रा में महिला संसद जो है वो मंत्री बनी है बहुत बड़ी मात्रा में जो डलित सांसद है उन्हें मंत्री बनाया क्या है आदिवासी जो देता है उन्हें मंत्री बनाया क्या है इस बात की सब को खुशी होनी चाहिके थी किसान परिवार से आने वाले जो नेता हैं, वो मंत्री बने हैं, ग्रामीन परिवेश से आने वाले सांसद मंत्री बने हैं, इसके अलावा आदिवासी मंत्री बने हैं, उनका स्वागत करने का आनन्द होना चाहिए था, लेकिन शायद देश की महिरा, ओबीसी और जो किसानों के बेटे मंत्री वने हैं ये बात कुछ लोगों को रास नहीं आई है इसलिए वो उनका परीच्चे तक नहीं होने देते ये परधान मंत्री की ओर से दो टोक्स विपक्ष को जवाब दिया क्या है पलटवार्ट दिया क्या है जाहिर तोर पर संसद के मौनसुन सत्र की जिसमें विपक्ष का भारी हंगामा लोकसवा में देखने को मिला यहां तक कि जिन नए मंत्रियों को मंत्री मंडल में शामिल किया क्या है जिन नए सांसदों को मंत्री वराया क्या है उन्हें परीचे देने का होका भी विपक्ष के लोगों ने नहीं दिया और यहीं वजा पद्धामंत्रि नज्यंत्र मौती ने रिपक्ष पर सीधा पलंटो की सकता लिवयरत कीहें соглас पडिया है कि यहां एक सब्सक्राइब यो मकाई आया विरोथी है और आदिवसी विरोथीन धीराई की cabinet का विस्ताद हुआ है और जाहिर तोर पर बड़ी संख्या में नए चेहरों को फोका किया किया है जिसमें महिला सांसद हैं जिसमें आदिवासी हैं दलित सांसद हैं जो अपने आख में एक बहुत बड़ी बात है लेकिन विपक्ष्ष इस पूरे पैसले का स्वागत करने क कि बज़वाय जिस तरीके से लोकसभा में हंगामा किया गया वो साफ तोर पर दिखा रहा है कि ये जिस तरीके से किर्शी काहुनों को लेकर विरोध कर रहा हैं ये तमाम चीजें भूंग नजर आती है जब ये एक किसान सांसत जो मंत्री बना है उसका स्वागत नहीं करते है जब एक दलित सांसत जो मंत्री बना है उसका स्वागत नहीं रख करते हैं तो जाहिर तोर पर ये हंगामा है जो मौनसों सत्र के पहले दिन सदन में देखने को मिला हाला कि लोकसभा की कारफ़ाई भी इस वज़ा से इस्थगित करती गई यहां तक कि विपक्ष के हंगामे को देखते को वे लोकसभा, स्पीकर और उंबिरला ने ये दो टू कहा है कि संसत की गरीमा को विपक्ष विरारा है जो तरीके से नए मंत्रीयों को परीचे देने का मोगा भी विपक्ष की ओर से नहीं दिया गया लेकिन परधान मंत्री ने ये साफ कर पर कहा कि विपक्ष माहिला विरोधी हो चुका है दलित मंत्री बने हैं इसकी खुशी होनी चाहिए लेकिन विपक्ष कॉंग्रेस पार्टी और तमाम जो पार्टिया है उन्हें इस बास की खुशी नहीं है और जाहिर तोर पर इसलिए ही हंगामा बरपाया किया है रक्षा मंत्री राईफनाच सिंग ने भी सदन में विपक्ष को ये साफतोर पर कहा कि लोकसवा में आज जो कुछ भी हुआ है वो बेहत दुरभागयपूर है 24 साल में पहली बार ऐसी परंपरा तूटी है कि मंत्रों को परिचे देने का मौका भी नहीं दिया क्या प्रधान मंत्री सदन में पोले विपक्ष को जवाब दिया लेकिन उस वक्त भी भारी हंगामा देखने को मिला जाहिर तोर पर संसत के मौनसों सत्र की शुरुवात हुई है और ऐसे में विपक्ष हंगावा बरपाएगा इसका अंदेशा पहले से ही लगाया जा रहा था हलाकि इसको लेकर एक सरदल्य मीटिंग भी बुलाई गई थी जिसमें ये साफतोर पर कहा किया था कि तमाम मुद हातों में चाता लिए वो नजर आए चुकि जाहिर तोर पर ये उनके साथकी का ही परीचे है जो देखने को मिला आज जब बारिश हो रही थी और मीडिया से वो बाचीत कर रहे थे तो खुद हातों में चाता लिए प्रधान मंत्री नजर आए और इसके लाबा एक दूसरी और एक ऐसे प्रधान मंत्री रहे है मनमोहन सिंग जिनके सुरक्षबल उनके लिए हातों में चाता लेकर चलते थे तो ये पी एक साथकी का जो परिच्चे है वो आज प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की ओर से देखने को मिला प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने मीडिया स बाचीत करते भी विपक्ष को साफतोर पर ये चैलेंज दिया कि जिसे बाहों में टीका लग जाता है वो बाहुबली बन जाता है यानि वैक्सिनेशन का जिकर उनकी तरफ से किया क्या प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदी ने कहा कि वैक्सीन लगवाने वालों की जो तुलना है उन्होंने बाहुबली से की है साथी विपक्ष को सैयम बरतनी की चेता हुनी भी प्रधान मंतुरी नरेंदर मोदी की ओर से दी गई उन्होंने कहा कि कोवीड के खिलाफ लड़ाई पे 40 करोड से जादा फ्रोग बाहुबली बन गए हैं जिन्होंने वैक्सिन लगवाई है साथी प्रधान मंतुरी ने ये भी कहा कि इस पर हम चाहते हैं कि संसद में एक सार्थक चर्चा हो यानि महमारी को लेकर भी एक सार्थक जो चर्चा है वो सदन में होनी चाहिए लेकिन विपक्ष जिस तरीके से हंगामा बरपा रहा है जाहिर तोर पर इसका अंदेशा पहले से ही लगाय चारा था कि दरसल तमाम ऐसे मुद्दे जिनको लेकर ये तमाम विपक्षी पार्टियां सडियन रस्ती आई हैं फिर चाहे वो किर्शी को लेकर हो किर्शी कानून किया था राजनिती की थी और एक बार फिर से सदन्थ में सरकार को खेडने की कोशिश इनी मुद्दों पर विपक्ष की नजर आ रही है किर्शी कानून जिसको लेकर विपक्ष लगातार किसानों में भन फैला रहा है ये कितना ढोंग है इसका अंदाजा इसी बात से लगा रहे हैं तो उस पर खुशी जाहिर नहीं कर रहा है तो ये साफ तोर पर दिखा रहा है कि अपनी राजनिती को चमकाने के लिए कितना बढ़ा भूंग जो है वो कॉंग्रेस पार्टी और तमान वक्षी पार्टी आ रच रही है हाला कि प्रदार मुंतरी नरेंद्र मोदी न ये साफ तोर पर कहा कि सभी सांसदों और सभी दलों से वो आग्रे करना चाहते हैं वे सदन में सबसे कठिन और तीखे सवाल पूछे लेकिन सरकार को भी अनुशासित माहूल में जवाब देने की अनुमती होनी चाहिए इससे लोकतंत्र को बढ़ावा मिलेगा लोगों का विश्वास मजबूत होगा और विकास की गती में सुधार होगा जाहिट तोर पर अगर मौनसुन के सद्र में वक्ष इस तरीके से हंगामा बरपाएगा अगर इस तरीके से कारवाई इस्तगित होती रहेंगी तो आखर किस तरीके से विकास की गती में सुधार होगा अगर विपक्ष तमाम जो बिल्ड हैं जिने पेश करना है जिन पर चर्चा होनी है जिन पर बहश होनी है अगर इस तरीके से विपक्ष का भारी हंगामा चलता रहा तो जाहिर तोर पर ये तमाम चीजे अटक सकती हैं तो यही वज़ा है कि प्रदान मंत्री ने विपक्ष से दो टू की अनुरोध किया है कि कठिन और तीखे सवाल पूछे लेकिन मौका अनुशासित माखुल में जवाब देने का सरकार को भी दिया जाए तो ये आज संसद में मौनसुन सत्र की शुरुपात हुई है लोकसभा की जो तस्फिरे हैं वो साफतवर बता रही है कि विपक्ष का जो एजेंडा है वो विकात नहीं है वो बाचीत नहीं है वो चर्चा नहीं है बलकि सिर्फ और सिर्फ इस तरीके से हंगामा बरपाकर इस तरीके से संसद में मौबाल काट कर जो विकात की गती है उसे धीमा करना है ये अवरोध पैटा करना है हर एक चीज में यही बजा है कि लोकसभा स्पीकर की ओर से भी ये साफतोर पर कहा गया कि विपक्ष जो है वो लोकसभा की गरीमा को गिरा रहा है जिस तरीके से वो सुन नहीं रहा है मंत्रियों को परीचे देने का मौका नहीं दिया गया और जिस करनाश करना चाथी है तह Window को संसटक के इस मौंसुन सत्र में पेश करना है जिन पर वो कॉर्चा करना चाहती है उस पर सार्थक चलच करना चाहती है लेकिन विपक्ष क्या चाहता है Congress Party क्या चाहती है समाजवादी Party क्या चाहती हूँ वो साफतोर पर सदन में देखने को मिला यह सिर्फ और सरकार को घेड़ने के इस तरीके से हंगावा वर्पाया कि तमाम मुद्दों को सरकार जो है वो लोगसमा में ना रख पाए और यहीं वज़ा है कि यह तैयार शुरू से ही थी क्योंकि राकेस्ट कैथ हो या फिर Congress Party हो जिस तरीके से उनकी तरफ से कहा गया कि दरसल वो सदन के बाहर हंगामा करेंगे सदन के बाहर किर्शी कानूनों को लेकर विरोध प्रदशन करेंगे लेकिन उनके मुद्दे सदन के अंदर Congress Party रखेगी विपक्ष रखेगा तो यही वज़ा है कि यह हंगावा देखने को मिल रहा है और यह जो सड़ियंत्रू यह जो ढोंग लगातार Congress Party रच रही है चाहे फिर किर्शी कानूनों की आठ में हो कोरोना महमारी के इस दौर में वैक्सिनेशन को लेकर हो यही वज़ा है कि विपक्ष को चैलेंज भी प्रदान मंत्री की ओर से दिया किया नोंने कहा कि जिन्होंने कोरोना की वैक्सिन लगवाई है वो बहुवली बन चुके हैं और तोनिया गाधी हो किसी ने भी वैक्सिन की डोज नहीं ली है यह भले ही वैक्सिन को लेकर हंगामा बरपा रही हो तो सच्चाई विपक्षी पार्टियों की यह है आने वाले वक्त में लोगसभा की कारवाई किस तरीके से चलेगी यह देखना होगा लेकिन फिलाल तो का मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री अपने मंत्रियों का परिच्य कराते हैं लेकिन प्रधान मंत्री के भाशन के दोरान भी कॉंग्रेस पार्टी ने खूब हंगामा किया उनके सांसतों ने जम कर बवाल काटा और बीजेपी कई वर्षों तक विपक्ष में रही है लेकिन काईं कॉंग्रेसी पीम बने पर भी बीजेपी ने कभी ये प्रमपरा नहीं तोड़ी है और कहीं न कहीं यही अंतर है भाजनता पार्टी और बीजेपी में जो साफतोर पर तिखाई देता है एक तरफ प्रदान मंत्री जो इतनी साथकी का परिच्छे संसत के बाहर मी मोहन सिंग थे उस वक्त किस तरीके काम का रवाया था किस तरीके से वो पेश आते थे वो दरश्य भी हमने देखे हैं तो यही अंतर है बीजेपी और कॉंग्रेस पार्टी में जो आज लोकसबा में भी देखने को मिला फिलाल आपकी इस पुरे मामले पर क्या रायक है हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद